फाइनली गाईज उस नकली फ्रेकलीन को मैंने किडनेप करी लिया और लेकर आ चुका हूँ इस वली जगा पर और गाईज फाइनली अभी तक ना उसने सिंचन और चोप को नहीं बताया कि वो नकली फ्रेकलीन है मैंने उसे इतना हमारा पिटा कि उसकी हाले टाइट कर दी प और इसकी हालत कितनी ही टाइट हो चुकी है फाइनली तू मेरे कबजे में आई गया नकली फ्रेकलीन तूझे बोला था ना तू मुझसे पंगा मतले और तूने मुझे मारने की कितनी डेल सारी कोशिशे की है पर फिर भी तू मेरे को मार नहीं पाया मुझे लगता है ये त कानद यहां से मैं तेरे रास्ते में कभी रही आऊंगा मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी तूसे पंगा लेकर देख शैद तुझे याद होगा तूने बैंक से पूरे पांच क्रोर डालर निकाले थे उस टेम मैं वहां पर इखड़ा था मुझे लगा तू काफी ज्यदा इसलिए मैंने सर्जरी कर आकर बिल्कुल तेरे जैसा फेस बना लिया और उसके बाद तेरी सारी डिटेल निकाली और तेरे घर में आ गया मैं देख अगर तू मेरे को मारेगा तो सेंचन और चौब भी नहीं बचेंगे तू क्या सोच रहा है सेंचन और चौब कहां पर है गड़ के अंदर होंगे नई वो गड़ के अंदर नहीं है वो मेरे ही कबजे में है अगर तू मुझे मारेगा और सेंचन और चौब भी मारे जाएंगे और ये बात तो मैंने सोची नहीं गाइस मैं सोच रहा था मैं इसे मार कर चला जाओंगा सेंचन और चौब गर के दूँगा देख अगर तुझे अपनी जान प्यारी है ना तो से चैनलर चॉप को छोड़ दे वरना तू यहां से बच कर जा नहीं पाएगा मुझे लगता है यह उससे बाती कर रहा है उससे पता नहीं है उस नकली फ्रैकलीन को बचाने के लिए मैं आ गया हूँ यह सामने की के तरफ ही खड़ा है मुझे इससे मञारना होगा यह जोरदार मारा मिलने अरे तुझे गब शेयर दोमाच मैं जब चाने की लिए ज़ुरूर्य कि बचाने लिए लोगे मुझे लगता है locks मैं यहां से जाना होगा क्योंकि ये एरिया मेरे लिए खतरनाक है अगर कोई सूपर एरो आ गया तो मैं उसका मुकाबला नहीं कर पाऊंगा तो हमें यहां से निकलना होगा अवे ये क्या हुआ ये मेरे पर किसने वार किया पीचे से कही पर वो इलियन बैटमेन तो नहीं आया था काईज अगर वो आया था तो कॉमेंट सेक्शन में येस लिखो अरे बहुत बुरी हालत कर दी मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा पड़े जोर से सर के पीछे से मारा उसने जाना होगा मेरे को यहां से बाग कर ठैंक गोड मैं फिर से बच गया एक मिनिट यह क्या देख रहा हूँ सामने की तरफ यह कोन है यह तो वुलवरीन है अरे वुलवरीन यहां पर क्या कर रहा है वुलवरीन देख मेरी हालत काफी बुरी है रास्ते से हट जा देखो मुझे पता है यह सब कुछ किस ने किया है त मुझे ये सब कुछ पता है देखो मैं तुमारी मदद कर सकता हूँ मुझे बाकी सूपर हीरो की तरह मत समझो बाकी सूपर हीरो तो सिर्फ नाम के ही सूपर हीरो है मैं वुलवरीन हूँ जैसा मैं कहता हूँ अगर तुम वैसा करोगे तो मैं तुमारी मदद करने के लिए त् देखो मुझे एक उसके लिए क्या करना होगा मैं तुमारी मदद करने के लिए त्यार हूँ बहुत अच्छे मुझे पता था तुम मेरी मदद जरूर करोगे देखो तुमने बहुत सरे सूपर हीरो को फ्यूजन सूट बना कर दिये है और उनको लास्ट में गोड सूपर हीरो का सूट भी मिला है तो मैं भी यही चाता हूँ तुम सूपर हीरो के फ्यूजन सूट स्टोर के अंदर जाओ और एक एक करके सूपर हीरो के सूट कॉलेक्ट करो और उन सूट को कॉलेक्ट करने के बाद तुम्हें जाना होगा उस मशीन के अंदर यो फ्यूजन मशीन है वहाँ पर सूपर हीरो के सूट कमबाइन करने के बाद मुझे गोड सूपर हीरो का सूट ला कर दो क्योंकि ये सिर्फ तुम ही कर सकती हो मुझे पता है हो के ठीक है मैं समच चुका हूँ पर तुम्हें पता तो है मुझे उसके लिए सूट चाहिए होगा अगर तुम्हारे पास कोई सूट है वुलवरीन का तो वो सूट मुझे दे दो वो सूट के पैनने के बाद मेरे अंदर थोड़ी बहुत पावर आ जाएंगी और मैं सूपर हीरो के फ्यूजन सूट स्टोर के अंदर जाकर बाकी सूट बाइ कर सकता हूँ चीक है मैं तुम्हें सूट देने वाला हूँ मैं तुम्हें ये अपना सूट दूँगा तुम रेडी हो जाओ ओके गाइस इसने मेरे को ये वाला सूट दे दिया देख सकते हो ये फुल्फरीन जैसा ओ डेड़ पूल जैसा सूट है येस गाइस कितना ही जैदा अमेजिंग सूट है ये खी है अब तुम्हें टेंचन लेने के जुरूरत नहीं है मैं सारे सूट बाई करके ले आऊँगा मुझे लगता है मुझे यहां से जाना होगा फर एक बात याद रखना तुमने जो प्रॉमिस किये मेरी मदद करने का वो तुम पूरा करोगे ओके ठीक है मैं पूरा करूँगा मुझे लगता है मेरे को बाग कर जाना होगा जल्दी से बाग कर जाता हूँ इस डैड़पूल के सूट के अंदर कोई ना कोई पावर तो छुपी होगी मुझे चेक करना होगा होके बैई यहाँ से बाग कर तो जा रहा हूँ कितनी स्पीड से होगी वुल्वरीन के सूट के अंदर कितनी डेर सरी पावर है होके मुझे जम करना होगा क्या ही लोंग जम किया मुझे यहाँ से जाना होगा जब तक हम लोग सीटी की तरह पहुंचते हैं तो मैं आप लोगों के लिए एक जबरदस चीज लेकर आया हूँ अगर आप लोग भी मेरी तरह गेम कहल कर कुछ कमाना चाते हो तो मैं आप लोगों को बताता हूँ बारत के ट्रस्टी डिस ओनलाइन गेमिंग प्लेटफार्म के बारे में जिसका नाम है जीत विन और हाँ गाईज इसकी ब्रैंड इबेस्टर खुद सनी लियोन है जीत विन पर साइंग अप करते ही आपको मिलेगा 500 तक का फ्री बोनस और यही नहीं गाईज अगर आप लोग अभी जाकर साइंग अप करते हो तो 5 फ्री स्पिन मिलेंगे जिनसे आप लोग जी सकते हो 10,000 पे तक का इनाम और जीत विन में हर गेम पर पाव इंस्टेंट रिबेट बोनस और कैश बैक और हर फ्रेंड को रेफर करके पाव 200 का बोनस और अप टू 50 परसंट कमिशन यहां आपको मिलता है इंस्टेंट डिपोजिट एन इस्टेंट विड्रावल और आप लोगों के लिए 24-7 कस्टुमर सर्विस भी तो गाइस देरी किस बात की अभी रिडिश्टर करो मेरे कॉमेंट में दिये हुए लिंक से होके मैं बाग कर तो जा रहा हूँ यहां से पर यह क्या देख रहा हूँ यह सामने की तरफ सेंचन और चोप का स्कूल है ना इनके स्कूल के बाहर यह इतनी ज़्यदा बीड क्यों लगी हुई है अरे यहां पर हुआ क्या है इस वली गाड़ी के पाहां देख सकते हो अरे बुलेट और यहां पर कुछ खून भी पड़ा हुआ है अरे पॉलीस आफिसर इतनी ज़्यदा बीड क्यों लगी हुई है क्या होगी है यहां पर देखो यह सारे स्कूल में इसलिए खड़े हैं के इनके बच पर देखो अगर तुम हमारी मदद कर सकते हो तो तुम्हें पूरे एक लाग डालर मिल सकते हैं जो के पलिश डिपार्टमन्ट की तरफ से मैं तुम्हें दूंगा ओके ठीक है तुम लोगों को गबराने की जरूरत नहीं है अब मेरा खाम है तुम लोगों की मदद करना गाइस फाइनली मुझे यहां से जाना होगा बच्चे किटनैप हुए हैं बच्चे किटनैप होकर कहां पर जा सकते हैं एक मिनट मुझे एक गैंग के अड़े का पता हूँ मुझे लगता है इसी साइड पे था वो गैंग वलो का अड़ा मुझे जाकर देखना होगा इसी जगा पर वो जब भी डील करते हैं एक मिनट सामने की तरफ तो मुझे कुछ नजर आ रहा है एक मिनट कहीं पर यह लोग मुझे देखना पाएं जल्दी से मुझे छु बस आदा गेंटा सबर कर जाओ क्योंकि तुम लोगों को हम लोग डिपोर्ट करने वाले हैं दूसरे मुल्क में और वहां पर तुम लोगों से कैसे कैसे काम लिये जाएंगे बच्चों तुम याद करोगे अले क्या अपली तमें तोल दो प्ली तमाले ता तैता मत करो ओके गाईज ये से पहले इन बच्चों को दूसरे मुल्क में बेच दे मैंने मारूंगा ओके क्या ही जोड़दार मारा मुझे यहां से जाना होगा और बच्चों तुम लोगों को गपराने की जुरूरत नहीं है क्योंकि फुल फडीन आ चुका है तुम लोगों की मदद क लिए यह क्या मुझे पर शूट करेगा यह राग गैंक का बहुती सभी मारा ओके इस टकले को भी अब तुम पर शूट करेगा यह रहा चुका है जा कहां पर रहा है इसकी एसी किता है ऑके यह मार किक होब यह पीछे भी और यहां पर भी डियर सारे चुपे हुए हैं मैं तो एक को लेकर समझ रहा था यहां पर तो बहुत सा रहे हैं अब यह क्या हरे टकले कई के तेरे को तो अभी मैंने पीला था सही से ओके गाइस मार डाला इन सबको और बच्चों तुम लोग रूख जाओ पागो कई भी नहीं अले थैंक्यू ठो मत वुलवलीन तुमने हमा अरे बच्चे जो किड्नैप हुए थे वाउ तुमने कितना ही बड़ा काम किया है तुमें पता नहीं है और मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था मैं तुम्हें एक लाग डालर दूँगा तो यह लोग डालर ओके गाइस मेरे पास आ चूके एक लाग डालर तो मैं क्या करने व Okay guys, मेरे को ये destroyer का suit मिल चुका है, कितना ही जयदा amazing है, मुझे यहाँ से बाग कर जाना होगा, क्या ही speed से बाग कर जा रहा हूं, हरे ये तो वुलवरीन के suit से भी ज़्यदा तेज बाग सकता है, मुझे जाना होगा, यहाँ से jump करनी होगी, अबे कया ही लॉंग जाम्प हो चुकी आपनलोगों की जा रहा हूँ मैं एक मिनेट ये सामने की तरफ क्या देख रहा हूँ होके मैं बाहर कर तोheure साомने की तरफ मिल्टरी कर्नल क्यों खड़ा है अरे मिल्टरी कर्नल क्या हो गया यहाँ पर क्यूँ गाड यह रोकर कड़े हो देखो डिस्ट्रॉयर मुझे तुम्हारा ही इंतिजार था तुम्हें पता है ये जो पीछे ट्रक खड़ा है इसमें गोल्ड पड़ा हुआ है और मुझे ये भी पता था और मुझे ये पता चला था कि तुम्हें साइट से आ रहे हो इसलिए हम लोग अपनी गाड़ी को यहीं पर रोकर खड़े होगे तुम्हें मेरे लिए एक काम करना होगा ये गोल्ड तुम्हें पुचाना होगा सीधा मिल्टरी बेस के अंदर अगर तुम्हें इसे पुचा देते हो तो पूरे पांच लाग डालर तुम्हें मिलेंगे तुम्हें पता है हम लोग इसे नहीं लेकर जा सकते क्योंके रास्ते में काफी ज़दा मुश्किलात है हमारा सबसे बड़ा दुश्मन अभूमी नेशन वो हमसे गोल्ड चीनने की जरूर कोशिश करेगा अगर ये गोल्ड हम लोग पचा देते हैं मिल्टरी बेस में तो ये गोल्ड हमारे काफी काम आ सकता है तुम्हें हमारी मदद करनी होगी ओके ठीक है मैं तुम लोगों की मदद करने के लिए त्यार हूँ पर पांच लाग डादर का जो प्रोमिस की है ना वो पूरा कर देना गैस ये राटरा के इस ट्रक के पीछे वाकी में गोल्ड पड़ा हूँ और काफी जैदा ओके मुझे इस ट्रक के अंदर बैट कर जाना होगा अब जो भी मेरे रास्ते में आएगा उसे तो मैं अच्छे से सबक सिखाऊंगा यहां से ट्रक को लेकर जाना होगा अरे फाइली क्या ही स्पीड से लेकर जा रहा हूँ मैं इस ट्रक का देखता हूँ अब उमिनेशन कहां पर मेरे रास्ते में आता है होके अपने ट्रॉक को बगा कर लेकर जा रहा हूँ होके जहां तो रहा हूँ ये सामने की तरफ कोन है अबे ये तो अभू मिनेशन है मिल्टरी करनल बिल्कुल सही कह रहा था मुझे लगता है न अब इसे सबक सिकाना येगा अबुमिनेशन मेरे रास्ते से हट जा इतनी असानी से ता मैं नहीं हटने वाला मुझे ये सारा गोल चाहिए और मुझे ये भी पता है मिल्टरी करनल ने तुझे बोला है डिस्ट्रॉयर ये सारा गोल पोचाना है तुने मिल्टरी बेस में पर मैं तुझे ऐसा नहीं करने दूँगा तुझे मैं मार डालूँगा मरने के लिए तेयार हजा अरे गाइस ये तो बेरो को पीड रहा है मुझे यहां से बागना होगा और मेरे पास ये जो स्मोक वली पावर है से एक्टिव करना होगा अरे गाइस इसे पता नहीं डिस्ट्रॉयर के अंदर है फ्रैक्लीन जो इसकी दजियां उड़ा रहा है ये देख सकते हो ये पावर चट से निकल रही है और मैं अबुमिनेशन को पूरे को पूरा निकल दिया फाइनली मुझे जाना होगा अबुमिनेशन को तो रास्ते से अटा दिया ये रा ट्रक होवे ये ट्रक उसने तो हवा के अंदर खड़ा कर दिये से नीचे उतारना होगा ओके गाईज अब इस ट्रक को लेकर जाता हो सीधा मिल्ट्री बेस के अंदर और वहाँ पर मिल्ट्री करनल से लेने भी है मैंने पांच लाग डालर जैसे ये ट्रक वहाँ पर पहुंच जाएगा पांच लाग डालर आपन लगो के कांट में ट्रांसफर हो जाएंगे के लोगों को ऑपन करना होगा सुपर हे इडो का फ्यूजं सूर्स टॉर् ओके इस जगापर मैं खड़ा कर देता हूँ यह क्या सामने की तरह मिल्ट्री करनल मुझससे पहले पहुंच चुका काई मिल्टरी करनल ये मैंने पूछा दिया गोर्ड का ट्रक मेने जैसा बोला था तुमने बिलकुल वैसा ही किया है तो वादे के मताबिक मैंने तुमसे प्रोमिस किया था कि मैं तुम्हें पांच लाग डालर दूंगा ये लो 5 20 लाक डालर में रहार को क्लिक एंड ऑय आएज मेंन को मिल चुका ये लो की का सूट कितना ही जयदाू कर जाना हूँ यहां से क्यूंकि आ चल्दी से जम करतां और बाग कर निकलता हूं कि ऑगकर तो सामने की तरफ क्या देख रहा हूं अरे ये गाड़ी कितनी ज्यादा अमेजिंग है लिकन ये तो मुझे लगता है बैटमेंड की कार है अब इक इतनी ओसम है एक मिनेट मेरे माइंड में न एक खुलफाती आइडिया आया है अगर बैटमेंड की ये कार मैं किसी तरह इससे ले लेत हूं और जाकर सिम्योन को बेज देता हूं तो फिर भी तो मेरे को पैसे मिल सकते है ना येस ये काफी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा पर मुझे छुपके जाना पड़ेगा बस इससे पता न चले गाइस दियान से जाना होगा अगर बैटमेंड ने मुझे देख लिया न गाइस टाइम काफी ज़्यादा कम है जल्दी से इसके अंदर बैठ जाता हूं मैं ओके अब इस वाली ना बैट मुंबाइल को बगाना होगा क्या स्पीड से बुगा रहा हूं गाइस आप लोगों को सच बताना कोमेंट सेक्शन में ये गाड़ी कैसी लेगी देखता हूं किस को बैट मैंन की ये बैट मुंबाइल पसंद है किस किस के कोमेंट यस के आते हैं कि यहाँ से स्पीड से जाना होगा और यहां से यहाँ पर सीदा लेंड करवाया इस गाड़ी को बगाना होगा लेकर जारा हूं मैं फाइल यह रही सिमियोन की शॉप और मेरे गोना जाड़ी में लेकर आ गया है और इसे सेल करना चाहता हूँ ये गाड़ी तो मैं लेने के लिए त्यार हूँ पर मैं इसके तुम्हें पूरे वन मिलियन डालर में से बेचने के लिए त्यार हूँ तो ठीक है ये लोब वन मिलियन डालर तुमारे अकाउंड में ट्रांसर कर दिया मैंने ओके गाईज वन मिलियन डालर तो अकाउंड में आ चुके है मेरे को यहां से जाना होगा ये जगह काफी ज़्यदा सेव लग रही है तो ओपन करना होगा सूपर हीरो का फ्यूजन सूट स्टार ओके ओपन कर लिया ये रहा वन मिलियन डालर का सूट करता हूं क्लिक एंड बाई ओके गाइस मेरे को ये थोर का सूट मिला है कितना ही ज़्यदा अमेजिंग सूट है ये देख सकते हो मेरे को यहां से जाना होगा ओके क्या ही स्पीड और वै फ्लाई कर पा रहा हो थोर के इस सूट के अंदर तेजी से fly करना होगा क्या ही इस speed से fly की हमेने यहां से मट कर निगलते हैं अब मेरे को चाहिए होंगे 10 million dollar क्योंके मेरे को next suit buy करना है वो 10 million dollar का और देखना होगा वो 10 million dollar का कौन से super hero का suit मिलता है मेरे को एक minute यह क्या देखा सामने की तरफ elevator और हर दफागी तरह मेरों को कहीं पर फिर से मेगा रहम चैलेंज तो नहीं मिल गया यह तो मुझे इन लोगे से पता करना होगा जाकी गाइस मुझे लगता है यह चैलेंज इन गैंग वालों ने अनाउंस करवाया है ओके देखो मैं भी इस चैलेंज को खेलने के लिए या मुझे भी खेलना है यह चैलेंज ठीक है तुम इस चैलेंज को खेल सकते हो पर सबसे पहले रूल जान लो इस challenge को खेलने के लिए तुम्हें 10 मिनट का time दिया जाएगा और 10 मिलियन डालर जीतने पर ही नाम और अगर हार गे तो 20 मिलियन डालर चुकाने होंगी यह हमारा बनाया हुआ सबसे ज़्यादा most expensive और खतरनाक challenge है देखता हूँ तुम्हें इस challenge को 10 मिनट में पार कर पाओगे के नहीं दास्ते में बहुत सरे trap है उनसे बच के चलना ओके घाइज यह तो मुझे न उस challenge पर जा करी पता चलेगा कितना खतरनाक है मैं इस challenge पर पहुंच चुका हूँ और यहां सामने की तरफ तीन तीन रास्ते हैं इन मेंसे मेरे को सही रास्ता चूज़ करके जाना होगा यहने के गाइस यह चूज़ दार राइट वे ओके पहला तो मेरे को पता है मैं इस वाले challenge से I think I wanna okay पहला रास्ता मेरे को खुद चूज़ करना होगा यहां से मुझे लगता है यह रैडवाला रास्ता सही हो सकता है तो इसे मैं सब्सक्राइब को भ़चा करता बिटो रातां एंट टाना होगा व् Yoast म copy पोसदोंensor को प्रशनार में शियर्ड करता कि ना जोगए तर्म कि थे सब्सक्राइब मुझे लगता है तर पर किल आधि थे क्या अब यह तो यहां से गिर गया और को लगता बाइक टच करनी होगी ओके यह रास्ता ठीक है मेरे को जाना होगा इस वले टनल के अंदर यहां से स्पीड से जा रहा हो के कुछ समझ नहीं हारी पर बाइक जा रही है फाइनली मैं पहुंच चुका हूँ इन फुटबाल के उपर एके करके जाना होगा गिर सकता हो बाइक को समालना मुश्किल है काफी जैदा होके यहां पर पहुंचा मेरे को तेजी से जाना होगा मैं वैसे जा सकता हो ब्रेक मारी होके यहां पर पहुंचा और तेजी से लेकर जा रहा हो कुछ समझ नहीं लग रही पर मैं पार कर चुकाओ ब्रेक मारी हीली इतना खतरनाक क्रासवर रास्ता में ने पार कर लिया ये क्या सामने की तरह फुटबाल यहां से ग्यान नीचे और मैं यहां पर पहुँंच चुका उऑ ये सेंटर वाला रास्ता मेरे को चैक करना होगा होके यह भी ठीक है फाइलली अपनी किसमत कितनी ज़्याद अच्छी है लग बहुत फिट रही अपनी जिस वले रास्ते को मैं चूज कर रहा हूँ आई तिंक पहले वाले रास्ते मेरे से गड़बर होगे लेकिन बाकी जो रास्ते मेरे चूज किये वह बिल्कुल ठीकते अब हैंड ना यहां पर किसी बीघंद साहित है हैंहां पर उबिकार farm को जायाँ हो जाना पर लेकर जाया झाया रहा है ओनगा कितना यहाड रास्ता बनाया गया था वर यह लास्टृ था्स पार कर लिए कर दिखाया इतनी स्पीड से कोई भी चैलेंज को पार निकर पाएगा यहां से जाना होगा के बाइक को लेकर जा रहा हो सामने राम राम से जाना होगा यहां से मुड़ा और एक तो स्किप कर दिया मैंने यहां पर गया यहां से सीधा सीधा राम राम से बाइक को लेकर जाना होगा ओके बाइक को यहां पर किया सीधा और तेजी से लेकर गया फिर से मैंने एक स्किप कर दिया बीच में से एक मिनट यहां पर तीन रास्ते है मेरे को लगता है न यह लास्ट वाला ओके यह सही है मैं राम राम से ज यहां से जाने की कोशिच करता हूं अभे यह क्या वाइक को करके लेकर जाना होगा अब भाइक को मेरे टाच करके देख लिया वरना मैं सीधा नीचे गिर जाता यहां से मुणना होगा यह वाला करना होगा 123 ओके यह रास्ता भी गड़ बढ़ता अभे बाई साब मेरी किस्मत काफी जैद अच्छे के मैं बाई का टैर टच करके देख लेता हूँ वरना अपनी हालत तो यह टाइट कर देते हूं वर सीधा इलमीनेट कर दिया जाता और फिर 20 मिलियन डालर चुकाने पड़ते ओके गाइस बाई खावा के अंदर है और इस जगह पर भी लैंड कर आया सामने फुटबाल यह क्या अब फुटबाल ने मेरा रास्ता असान कर दिया वह टाच हुआ और सीधा मैं इस वाले रास्ते से जा रहा हूं वह दूसरा रास्ता यहां पर गई आपनी यहां से बाई को बूस्ट करके लेकर जाना हुगा और यह सामने की तरफ इट बालता है और यह पतला सा रास्ता है यहां से जाना होगा अब Rs. सामराम से समल समल की ओके मेरे को डर तो लग रहा नीचे देखर पर डर ना नहीं है मेरे को 123 एंड गो पॉंच चुका इस जगह पे फाइलली उतरना होगा अब यह रहे पूरे मिलीएन डालर इन्हें कुलेक्ट कर लेता हूँ कि गाइस OS मिलीओन डालर तो अपने अचूट में आचुके हैं ओपन करना होगा सूपर हýro का फ्यूजन सूट स्टार ओपन कर लिया यह रहा 10 मिलीओन का सूट देखता हूँ कौन से सूपर हीरो गा मेरे को अब सूट मिलता है करता हूँ क्लिक एंड बाई होके मेरे को ये मिले है पावरफुर रेड हल का सूट जो कि कितना ही जएदा अमेजिंग है मेरे को यहां से बाग कर जाना होगा सीधा चलता हूँ अब एरपोर्ट वाली साइट पे क्योंके गाईज वही पर लगाएगी या वो फ्यूजन मशीन तो सीधा बाग कर पहुंचना होगा उस साइट पे फिर देखना होगा कौन से गोड सूपर हीरो में मैं कनवाड होता हूँ होके बाग कर जाना होगा यहां से जम करना होगा सीधा जम किया और पहुंच चुका हूँ यह सामने की तरफ विरा वो फ्यूजन मशीन अब इसके अंदर जा कर देखना होगा कौन सा गोड सूपर हीरो बनता हूँ मैं तो रेडियो आप लोग मेरे साओ वाण टो त्री एंड गो ओके गाइस यह मैं क्या बन चुका हूँ इतना ही खतरनाक किसम का वाइट गोरिला आइ तिंक यह वाइट गोरिला नहीं वाइट किंग कॉंग है तो गाइस कुछ सूपर हीरो थे और कुछ विलन थे इस वज़े से मैं इतना खतरनाक वाईट किंग कॉंग बनाओ तो मेरे को जाना होगा आप शेहर बे तबाई भी मचा सकता हो वैसे ये वाला सूट मेरे को जा कर देना होगा वुलवरीन को क्योंकि वो मेरे पास आयता तो गाईज आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिना अब वुल्वरी मेरी मदद करेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ अपना बोसरा ख्यार रखना टेक केर बाई बाई